सर्वे भवन्तु सुखिनः। श्री कृष्ण उपदेश भाग-8। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। है अर्जुन, क्या तुम बता सकते हो कि पिछले जन्म में तुम्हारे किस रिश्तेदार ने तुम्हारे लिए कितना विलाप किया था? अर्जुन, नहीं केशव, यह मैं कैसे बता सकता हूँ? मुझे तो यह तक ज्ञात नहीं कि वो कौन थे। श्रीकृष्ण, बस जिस तरह तुम अपने पिछले जन्म को भूल गए हो, इसी तरह तुम अपने इस जन्म को भी भूल जाओगे। इस जन्म के रिश्तों का अर्थ तुम्हारे आने वाले जन्म में कुछ भी नहीं रह जाएगा। आज अभिमन्यु को तुम अपना पुत्र समझ रहे हो, हो सकता है पिछले जन्म में वो तुम्हारा पिता रहा हो या आने वाले जन्म में तुम्हारा महाशत्रु बन जाए। आज तुम जिनको अपना रिश्तेदार समझ रहे हो, जिनको अपना आदरणीय समझ रहे हो और इसी कारण संकोच कर रहे हो, हो सकता है उन्हीं में से किसी ने पिछले जन्म में तुम्हारी हत्या की हो या तुम अगले जन्म में उनकी हत्या कर दो। है अर्जुन, यह रिश्ते शरीर के जन्म के साथ पैदा होते हैं और शरीर की मृत्यु के साथ मर जाते हैं। इसलिए इन रिश्ते नातों के चक्रव्यूह से बाहर आ जाओ। आत्मा अमर है, इस अमर सत्य को पहचानो। रिश्ते तो बदलते रहते हैं। श्रीकृष्ण, है अर्जुन, इसलिए तुम्हें ना रिश्तों से मोह करना चाहिए, ना रिश्तों के टूटने का शोक करना चाहिए। यही सांख्य योग का ज्ञान है कि मनुष्य को एक संन्यासी की भांति सोचना चाहिए कि यह सब रिश्ते नाते मोह को उत्पन्न करते हैं और मोह इन रिश्तों को इतनी जोर से पकड़ लेता है जैसे एक लोभी पुरुष नदी में डूबते हुए भी धन की गठरी को नहीं छोड़ता और आखिर में उस गठरी के बोझ से खुद भी डूब जाता है। इसलिए अपने मन को संन्यासी बनाओ और इस मोह के बंधन को छोड़ो और इस बात पर ध्यान दो कि इस समय तुम्हारा कर्तव्य क्या है, तुम्हारा धर्म क्या है और उसी के अनुसार कर्म करो। सबका भला हो।